और एक बड़े से बर्तन में ढेर सारा पानी मैंने बॉईल कर लिया है, एग्स उबाल रहे हैं, इसके अंदर डाला है थोड़ा सा नमक और इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा विनेगर। एग बॉईल आप इतने पानी में कीजिए कि उनको अच्छे से रोल होने का स्पेस मिले, तो थोड़ा ज़्यादा ही पानी लीजिएगा। अभी ये दोनों चीज़ें ऐड कर दिया है मैंने। उसके बाद आप इस तरह एक छलनी की मदद से या लेडल की मदद से अंडों को पानी में डालिए, क्योंकि आप हाथ से करेंगे तो हो सकता है कि हाथ पे गर्मी लग जाए, भाप लग जाए। ये एक सेफ़ मेथड है। और अगर आप ऊपर से ड्रॉप कर देंगे तो अंडा टूट भी सकता है ना। और अपने लिए एक आलू भी मैंने साथ में बॉईल करने रख दिया है। थोड़ा ginger, garlic, onions and tomatoes, जितने अनियंस उतने ही टमेटोज़ मैंने ले लिए हैं। ये सारी चीज़ें पीसनी है, बट थोड़ा अलग अलग ही नहीं पीसेंगे। ये लगभग तीन प्याज थे, तो इसके अंदर मैंने थोड़ा सा गार्लिक और थोड़ा सा जिंजर डाल दिया है और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। आपको हरी मिर्ची डालनी है तो यहाँ पर हरी मिर्ची डाल दीजिएगा। और अभी मैंने कढ़ाई में लिया है थोड़ा ऑयल डाल रही हूँ मैं, थोड़े से काली मिर्ची के दाने, थोड़े से लौंग, ये है दालचीनी का टुकड़ा, कम दालचीनी लिया है। और इसके अंदर जो प्याज पीसा था ना लहसुन और अदरक के साथ, ये ऐड कर देना है और इसको भूनना है। जब आप प्याज को इतना फाइन पीस लेते हो तो इसका कुकिंग टाइम बहुत बढ़ जाता है। It will take some time, पर आपको इसे अच्छी तरह भूनना है। इसमें से ना भूनने के बाद अच्छा कलर भी आएगा, अच्छी खुशबू और अच्छा टेस्ट भी आता है। प्याज भुन रही है, यहाँ मैंने जो ये अंडे हैं ना इसको आठ मिनट के लिए बॉईल किया है। हार्ड बॉईल करना है बेसिकली, तो आठ से नौ मिनट में अंडे हार्ड बॉईल हो जाते हैं। इसके बाद इनको निकाल के डायरेक्टली ठंडे पानी में ट्रांसफ़र कर दीजिए अंडों को। ऐसा करने से एक तो आपके अंडे जो है वो ओवर कुक नहीं होते और दूसरा इनको छीलना बहुत आसान हो जाता है। देखिए सारे अंडे बिल्कुल अच्छी तरह से छिल चुके हैं, अंडे मैंने छील लिए हैं, इनको भी रखेंगे साइड में। और जो टमाटर काट के रखे थे ना, इनको भी मैं सेम ब्लेंडिंग जार में डाल के इसको भी एकदम ही प्योरे कर लूँगी। और यहाँ मैंने ऐड किया है थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़े से ये है धनिया की डंडियाँ, और थोड़ा सा धनिया की डंडियाँ ले लेनी है, ये बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं। और थोड़े से धनिया के पत्ते ले लेने हैं। ये सारी चीज़ें मैंने ऐड किया है, इसके अंदर पानी नहीं मिलाना है, ऐसे ही इसको पेस्ट कर लीजिए बिल्कुल फ़ाइन, जितना फ़ाइन आप कर सकें उतना। और ये हो जाएगा आपका टमाटो का पेस्ट तैयार। इसे रखिए साइड में, इसकी ज़रूरत आगे पड़ेगी। एक और मसाला चाहिए, एक बर्तन में मैंने लिया है यहाँ दो चम्मच दही, दही का मसाला बन रहा है। इसमें डाला है मैंने कश्मीरी लाल मिर्चें, थोड़ा सा कसूरी मेथी, ये है हल्दी का पाउडर, थोड़ा हल्दी का पाउडर जाएगा और आपका जो सादा मिर्ची होता है वो आपके स्वाद के हिसाब से, एंड धनिया का पाउडर। ये है गरम मसाला, जीरा का पाउडर, सब कुछ आपके स्वाद के हिसाब से आप ऐड कीजिए और अच्छी तरह से इसको मिला लीजिए। मैंने दही सिर्फ दो चम्मच लिया है, इसलिए जो पेस्ट है थोड़ा गाढ़ा है। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा दही ले सकते हो, but then it will contribute to sourness, तो उस हिसाब से आप दही की मात्रा डिसाइड कीजिएगा। ये जो पेस्ट है एकदम स्मूथ बना लीजिए, ये मैंडेटरी है। एकदम ही स्मूथ मसाला देखिए तैयार हो गया है। इससे आपकी जो दही है वो फटेगी नहीं और ये जो आपके ड्राई मसाले हैं ये दही का मॉइस्चर अब्जॉर्ब करके बहुत अच्छा टेस्ट देंगे।
और ये आप देख रहे हो प्याज प्याज भी अच्छे से भुन चुके हैं अभी तक। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सबसे पहले दही का मसाला। दही का मसाला ऐड कीजिए, तुरंत इसे चलाना शुरू कीजिए। हालांकि ये दही फटेगी नहीं, इसमें बहुत ज़्यादा मसाला है, दही कम है, बट स्टिल दही का टेंडेंसी होता है कर्डल होने का। तो जैसे वो वॉक में जाए तुरंत उसे चलाना शुरू कीजिए। और देखिए मैं इसे चला रही हूँ, इसका कलर कितना बदल गया है। जैसे जैसे ये कुक होता जाएगा इसका कलर डार्क होता जाएगा। ऑल्सो दही के अंदर जो घी है वो सेपरेट होने लगेगा, आपको मसाला थोड़ा ऑयली दिखने लगेगा। दही अच्छी तरह से भून गया है तो ऐड किया है मैंने टमाटर का मसाला। अब ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स दे दीजिए। ये जो अब टमाटर हमने डाले हैं इसको भी अच्छी तरह से भूनना ज़रूरी है। इसको ना मैं ढक्कन लगाकर पकने के लिए रख दूँगी चार पाँच मिनट। मीन वाइल जो मेरा आलू और अंडे वगैरह जो उबाल के रखे थे ना, उनको तैयार कर लूँगी। आलू को छील लिया है मैंने, इस तरह चार टुकड़ों में काट लिया है। मैं इसे फ्राई कर रही हूँ और आलू मैंने पहले फ्राई करने रख दिया है क्योंकि वो थोड़ा सा क्रस्टी हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। मीनवाइल अंडों को मैं प्रिक कर ले रही हूँ। प्रिक करने से आपके अंडा जो होता है ना, अंडा करी में जब आप अंडा डालते हो तो आपने अगर प्रिक अच्छे से किया है तो वो अंदर तक ग्रेवी अब्जॉर्ब कर लेता है। इससे वो बहुत टेस्टी हो जाता है, एल्ब्यूमिन और सॉफ्ट हो जाता है, योक थोड़ा सा टेस्टी हो जाता है। अब ये हम लोगों ने अच्छी तरह से प्रिक कर लिया है। तो अंडे तो तैयार हो चुके हैं। आप चाहें तो इस पर थोड़ा हल्दी, मिर्ची, नमक वगैरह कोट कर सकते हो फॉर बेटर कलर, बट मैं नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे आलू को चेक कीजिएगा। आलू क्योंकि उबले हुए हैं और थोड़ा सा भी गर्म ही था तो बहुत जल्दी ये रेड कलर ले रहा है। चारों तरफ से मैं इसे थोड़ा सा रेड रेड फ्राई कर लूँगी और इस स्टेज पे मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर एग्स भी। एज I said, आप इसके ऊपर थोड़ा मसाला स्प्रिंकल कर दीजिए तो थोड़े से कलरफुल हो जाएंगे, एज एन अच्छा लाल पीला सा कलर आ जाएगा जो देखने में टेम्पटिंग लगता है। बट मैं ऐसे ही इसको फ्राई कर रही हूँ। अंडों को फुल फ्लेम पे एकदम you know जल्दी से फ्राई कर लीजिए। बहुत देर स्लो फ्लेम पे छोड़ेंगे ना तो अंडे च्यूई हो जाते हैं, रबड़ी हो जाते हैं। तो अंडों को बहुत देर तक आपको नहीं you know fry करना है। अंडे आलू रेडी हो गए हैं, ये मसाला भी रेडी हो गया है। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी चीनी to balance all the flavours and tart of tomatoes. और ये है पानी। वो जो दही का मसाला था और जिस ब्लेंडिंग जार में टमाटो पीस से थे ना मैंने उन सबको धो लिया है, ये वही पानी है। और ये ऐड कर दिया मैंने ग्रेवी के अंदर। मैंने अच्छे से मिक्स किया है, ग्रेवी थिक लग रही है तो मैंने और थोड़ा इसके अंदर पानी ऐड किया है। इस स्टेज पे आप आपके टेस्ट के हिसाब से ना कंसिस्टेंसी और सीजनिंग चेक कर लीजिएगा। कितना पतला आपको ग्रेवी चाहिए उतना पानी डाल दीजिए और नमक वगैरह आपके स्वाद के हिसाब से डाल दीजिए। ग्रेवी हो चुकी है बिल्कुल तैयार। उधर अंडे और जो आपके आलू हैं वो भी तैयार हो चुके हैं, बट ये ग्रेवी है ना, हमको थोड़ा पकाना है। एक उबाल जैसा लेने लगे, इतनी देर आप इसे पका लीजिए और उसके बाद डाल दीजिए पहले इसके अंदर आलू। और अब इस ग्रेवी को नॉन स्टॉप पाँच मिनट तक पकाइए। इसमें पकने जैसा कुछ भी नहीं है, बट स्टिल ये जो आप रोगन देख रहे हो ना, ये कोरमा, ये रिलीज़ करने के लिए आपको इसे पाँच मिनट पकाना होगा। और ये जो रोगन जैसा है ना, ये एक परफेक्ट egg curry की निशानी है। ऐसा egg curry देखने में भी अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है। रोगन रिलीज़ हो जाने के बाद मैंने डाले हैं इसके अंदर अंडे, और अंडे डाल के सिर्फ दो मिनट, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमें अंडे को रबड़ी नहीं करना है। दो मिनट के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था। ये ग्रेवी थोड़ा ठंडा हो गया है तो ऐड किया है मैंने इसके अंदर हरा धनिया। मैं बस इसको सर्व कर रही हूँ, मतलब बबलिंग हॉट नहीं है बट ये अभी भी हॉट ही है, एकदम ठंडा नहीं है। मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ और ये देखिए बहुत सुंदर ये सब्ज़ी लग रही है। एंड आप इसे बना के देखिएगा, आपको खाने में भी ये बहुत मज़ेदार लगेगी, बहुत टेस्टी बनी थी। मैंने इसको सर्व कर लिया है, डिश आउट कर लिया है। मैं इसे थोड़ा सा गार्निश और कर दूँगी हरा धनिया के साथ। और egg curry सबसे अच्छी लगती है चपाती के साथ। आ, बहुत लोग राइस के साथ भी एंजॉय करते हैं, सबकी पर्सनल प्रेफरेंस है। हम लोग स्पेशल सब्जियां ज़्यादातर रोटी के साथ खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए इसके साथ मैं फुलके बना रही हूँ। But it taste equally nice with rice and paratha too.